अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ मलाई पनीर मसाले की recipe शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने 200 ग्राम paneer ले लिया और ये छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। और साथ ही में मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज ले ली है, दस से बारह काजू और दस से बारह बादाम है, हरी मिर्ची ली है तीन से चार, तीन टमाटर लिए है मैंने टमेटोज़, एंड मैंने यहाँ पर अमूल की फ़्रेश क्रीम ली है। ये पूरी हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, आ, इसमें हम तो हाफ़ कप के करीब इसमें अमूल की फ़्रेश क्रीम यूज़ करेंगे। और भी इसमें मसाले लगेंगे जो कि मैं आपको आगे recipe में बताती हूँ, और ये बहुत जल्दी बन जाती है recipe. तो चलिए हम recipe को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन रख दिया है उसे गर्म करने के लिए। इसमें हम टू टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे और साथ ही में यहाँ पर मैंने बटर डाला है। ये तकरीबन thirty to forty gram butter होगा और इसे थोड़ा सा मेल्ट कर लेंगे। बटर अगर आप डायरेक्ट डालोगे तो बटर जल जाता है, इसीलिए मैंने पहले से थोड़ा ऑयल डाल दिया था। और साथ ही में हम इसमें थोड़े से गरम मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने ज़ीरा लिया है और थोड़े से काली मिरी मैंने ली है, लौंग ली है और इलायची और दालचीनी ली है। और इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे बटर के साथ। और साथ ही में ये अनियन और आ, काजू बादाम जो मैंने आपको बताया था उसका पेस्ट है, तो हमने वो पेस्ट बना लिया है और इसे हम यूज़ करेंगे। इसे अच्छे से हमें भून लेना है। ये देखिए, इस तरह से आपका प्याज और काजू बादाम का जो मिक्सचर है वो अच्छी तरह से आप ऑयल में अच्छे तरह से भून लीजिए। साथ ही में हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, ये मैंने ब्लैक पेपर लिया है, काली मिरी, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर और नमक लिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप नमक ले सकते हो। और इसे भी हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है मसालों के साथ। ये देखिए, मैंने इसे सात से आठ मिनट भून लिया है। तो अब इसमें थोड़ा-थोड़ा तेल जो है वो सरफेस पे आना स्टार्ट हो गया है। इसी तरह से आपको अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है, भून लेना है मसालों में, वरना वो मसालों की कच्ची जो स्मेल है वो रह जाती है, रॉ स्मेल। अभी हम इसमें टमाटर की प्यूरी भी ऐड कर देंगे। जो तीन टमाटर मैंने बताए थे स्टार्टिंग में, उसकी भी मैंने प्यूरी बना ली है। इससे बहुत जल्दी आपका पनीर बटर मसाला बन जाता है, तो मैंने वही किया है। ये देखिए, हम टमाटर डाल के भी इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। आप चाहो तो इसे ढक्कन लगा के भून लेना थोड़ा सा, तो जल्दी हो जाता है। ये देखिए, मैंने थोड़ा देर के लिए इसे ढक्कन लगा दिया था ऊपर, तो ये जल्दी से इसका ऑयल भी बाहर आ गया, रिलीज़ कर देता है मसाले जो हमारे रहते हैं। अब इसमें मैंने हाफ कप के करीब दही ऐड कर दी है।
आपको दही ज़्यादा नहीं ऐड करनी है क्योंकि टमाटर भी हमने यूज़ किया है, फिर दही भी ज़्यादा डालोगे तो थोड़ा सा खट्टा हो जाता है। तो इसीलिए हम सब चीज़ प्रॉपर मेजरमेंट से ही डालेंगे। तो यहाँ पर हमारे मसाले अच्छी तरह से भून गए हैं और ऑयल भी पूरा अच्छी तरह से रिलीज़ हो गया है। तो अब हम इसमें paneer ऐड कर देंगे। ये मैंने malai paneer लिया था, अमूल का ही लिया था मैंने। तो ये ऐसे क्यूब्स में ही आता है। तो आप इसे अच्छी तरह से आ, मसालों में भून लीजिए। हमें paneer को बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना रहता है, वरना paneer हार्ड हो जाता है। तो अब हम इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा paneer बटर बटर मसाला बहुत अच्छी तरह से रेडी हो गया है। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल रही हूँ। अगर आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, लेकिन इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और आपको ये भी बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है। मैंने वन टीस्पून के करीब इसमें ऐड किया है। हम इसे थोड़ा मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने थोड़े से डाइसेस में जो प्याज और शिमला मिर्च होती है वो कट कर ली है। आप कैसे भी डाल सकते हो या इसे ये स्टेप भी आप स्किप कर सकते हो, बारीक कट करके भी डाल सकते हो। तो ये जो चंक्स आते हैं ना क्रंची वाले, तो ये बहुत अच्छे लगते हैं बटर मसाले में जो paneer का रहता है। लास्ट हम इसमें अमूल की फ्रेश क्रीम यूज़ करेंगे। अगर आपके पास घर की मलाई हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। मेरे पास वो अवेलेबल नहीं है तो इसलिए मैं अमूल की क्रीम यूज़ कर रही हूँ। अभी हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा मस, paneer बटर मसाला रेडी हो गया। आप इसे नान के साथ, राइस के साथ या नॉर्मल चपाती जो हम बनाते हैं, पराठे बनाते हैं, उसके साथ सर्व कर सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये recipe पसंद आई होगी। अगर recipe पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.